संथल्स, हम्म, एक ऐसी ट्राइब जो कि पहाड़ीज के कंपैरिजन में सेटल्ड थी। संथल्स जो कि सेटल्ड कल्टीवेशन क्या करते थे, उसी और पहाड़ीज शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या करते थे। नाउ अंग्रेजों को चाहिए था बहुत सारा रेवेन्यू, तो वो चाहते थे कि कोई ऐसी ट्राइब जो कि सेटल्ड हो उसको हम एक पार्ट ऑफ लैंड दें जो कि वो वो ट्राइब उस लैंड के ऊपर एग्रीकल्चर करे और अंडर परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम और जमींदारी सिस्टम ब्रिटिशर्स के पास बहुत ज़्यादा टैक्स पहुँचे। इसी चीज़ को सोचते हुए अंग्रेज़ों ने संथल्स जो कि एक सेटल्ड ट्राइब थी एक लैंड दिया, जिस लैंड को हम कहते हैं दमीनी को। दमीनी को एक लैंड का पार्ट था जो कि संथल्स को दिया गया ताकि वो उसके ऊपर एग्रीकल्चर कर सके। नाउ संथल्स अग्री हो जाते हैं और वो जो दमीनी को दिया जाता है उनको उसके ऊपर एग्रीकल्चर करना स्टार्ट कर देते हैं। अब होता क्या है, धीरे धीरे करके जो संथल्स की सेटलमेंट्स थी वो बढ़ने लगी। इसका मतलब कई सारे जो लोग थे वो एग्रीकल्चर करना स्टार्ट उन्होंने कर दिया दमीनी को के ऊपर। कई सारे लोग वहाँ पर आने लगे, जिससे संथल्स की जो सेटलमेंट्स थी वो बढ़ने लगी। कई सारे जो विलेजेस थे वो डेवलप होने स्टार्ट हो गए इन राजमहल हिल्स और उस लैंड के पार्ट के ऊपर। उसके बाद धीरे धीरे करके जो पॉपुलेशन थी संथल की वो बढ़ने लगी और जो एग्रीकल्चर की डिमांड थी बढ़ने लगी। इससे क्या हुआ, एग्रीकल्चर एक्सपेंशन हुआ, कई सारे जो प्रोडक्ट्स थे उनको बनाना उन्होंने स्टार्ट किया। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा था, एक प्रॉब्लम थी, वो प्रॉब्लम थी टैक्स की। जमींदारी सिस्टम के अंडर कई सारा टैक्स लिया जाता था, बहुत high rate of interest, high rate of tax लिया जाता था जो भी लोग एग्रीकल्चर किया करते थे। ना ये टैक्स जो है ये बहुत ज़्यादा था। कभी कभार ये होता था संथल्स को इस टैक्स को पे करने के लिए मनी लेंडर्स के पास जाना पड़ता था जो कि high rate of interest charge करते थे इनसे। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी और कभी इनको अपने लोन को रीपे रीपे करने के लिए अपना लैंड का बहुत बड़ा पार्ट भी देना पड़ता था। इससे क्या हुआ, धीरे धीरे करके ये फाइनेंशियली वीक होते रहे और जो लैंड है इन्होंने अपनी गवा दी, क्योंकि इन्हें लैंड देनी पड़ती थी मनी लेंडर्स को। नाउ एक और पीपल, एक और कम्युनिटी के पीपल जो कि प्रॉब्लम प्रोवाइड कर रहे थे संथल्स को, वो थे जमींदार्स। वाई? जमींदार्स एजेंट्स थे ब्रिटिशर्स के और इन्हें ब्रिटिशर्स के बिहाफ पे टैक्स कलेक्ट करने के लिए भेजा जाता था विलेजेस के अंदर, और ये टैक्स कलेक्ट करते थे और फोर्स करते थे जो भी पीजेंट्स थे उनको कि आप टैक्स हमें प्रोवाइड करो। इससे क्या हुआ, ये जो संथल्स थे इनको बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, क्योंकि जो इनका लैंड था वो भी इनसे जा रहा था। कई हाई रेट ऑफ इन्हें जो इंटरेस्ट है वो देना पड़ता था मनी लैंडर्स को, और उसके साथ साथ बहुत अमाउंट ऑफ टैक्स इनको देना पड़ता था अंग्रेज़ों को। इसी वजह से नाराज़ होकर और गुस्से में आकर एट लास्ट अल्टीमेटली इन्होंने 1855-56 के अंदर रेवोल्ट स्टार्ट किया, जिसको हम Santhal Rebellion के नाम से जानते हैं। और ये जो रेवोल्ट था ये किसके अगेंस्ट में था, जमींदार्स के, बिकॉज ये एजेंट थे ब्रिटिशर्स के, ये फोर्स करते थे उनको कि आप टैक्स प्रोवाइड करो। मनी लेंडर्स के अगेंस्ट में था। Why against of money lenders? Because ये high rate of interest charge करते थे।
और एक्सप्लॉइट करते थे पीजेंट्स को। और ब्रिटिशर्स जिसकी वजह से, जिनकी वजह से ये जो पूरी कहानी है वो हुई थी, टैक्स ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में ले रहे थे और इन्होंने ही दमीनी को नाम का लैंड इनको प्रोवाइड किया था। इस जो रेवोल्ट था Santhal Rebellion, इसके लीडर थे sidhumanjhi और उसके साथ at last Britishers was successful in crushing this revolt and ultimately we lost it. But इस रेबिलियन ने अंग्रेजों को हिला के रख दिया था और इस रेवोल्ट ने एक नींव रख दी थी कि yes we can also stand against the Britishers. So this was the video about the Santhal Rebellion. I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। Like this video, subscribe to the channel. Thanks for watching and as always God bless you all.